यौन उत्पीड़न के मामले में 11 साल से जोधपुर सेंट्रल जेल में आजीवन कारावास की सजा काट रहे आसाराम बापू पहली बार जेल के बाहर खुली हवा में सांस ले सकेंगे। आसाराम को राजस्थान हाईकोर्ट ने बीमारी के इलाज के लिए सात दिन के पैरोल को मंजूरी दी है। राजस्थान हाई कोर्ट के न्यायाधीश जस्टिस पुष्पेंद्र सिंह भाटी की खंडपीठ ने यह फैसला दिया है। बता दें कि वह 1 सितंबर 2013 से जेल में बंद है और अब करीब 11 साल बाद पैरोल पर बाहर आएगा। यह पहली बार है कि जब आसाराम की पैरोल मंजूर हुई है, वह पुलिस कस्टडी में इलाज के लिए महाराष्ट्र जाएगा। दरअसल आसाराम की कुछ दिन पहले अचानक तबीयत बिगड़ गई थी। उसने सीने में दर्द की शिकायत की थी, जिसके बाद जेल प्रशासन ने उसे जोधपुर एम्स में भर्ती कराया था। यहां मेडिकल चेकअप के बाद उसे इलाज के लिए भर्ती कर लिया गया था। वह 10 अगस्त से जोधपुर एम्स में भर्ती है। आसाराम की तबीयत खराब होने और जोधपुर एम्स में भर्ती होने की खबर सार्वजनिक होती अस्पताल के बाहर उसके समर्थकों की भीड़ लग गई थी। आसाराम को 2018 में जोधपुर की एक विशेष पॉक्सो अदालत ने नाबालिग के साथ बलात्कार का दोषी ठहराया था और आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। इससे पहले भी पचासी वर्षीय आसाराम ने बीमारी का हवाला देकर कई बार पैरोल की मांग की थी। 20 जून को उसने अदालत से 20 दिन की पैरोल की मांग की थी, लेकिन तब पैरोल कमेटी ने उसे राहत देने से इनकार कर दिया था। आसाराम ने मेडिकल ग्राउंड पर अपनी सजा निलंबित करने की मांग को लेकर राजस्थान हाई कोर्ट में भी एक याचिका दाखिल की थी, जिसे अदालत ने खारिज कर दिया था। हाईकोर्ट के फैसले को आसाराम ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। इस साल मार्च में शीर्ष अदालत ने राजस्थान हाई कोर्ट के फैसले में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वह उपचार की अनुमति मांगने के लिए राजस्थान उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटा सकते हैं, जिसके बाद अब आसाराम को राजस्थान हाई कोर्ट ने बड़ी राहत मिली है। बता दें कि आसाराम के बेटे नारायण साई भी रेप केस में आजीवन कारावास की सजा काट रहा है। सूरत की रहने वाली एक महिला ने उस पर 2002 से 2005 के बीच शोषण और बार-बार बलात्कार करने का आरोप लगाते हुए जहांगीरपुरा पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज कराई थी। वह दो महीने तक गिरफ्तारी से बचता रहा और 4 दिसंबर 2013 को दिल्ली हरियाणा सीमा पर दिल्ली, गुजरात, पंजाब और हरियाणा पुलिस के संयुक्त अभियान में गिरफ्तार हुआ। सूरत की एक अदालत ने 26 अप्रैल 2019 को नारायण साई को बलात्कार, अप्राकृतिक यौन संबंध, हमला, आपराधिक धमकी और साजिश रचने का दोषी ठहराया और आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी।